इसमें लावर मांग रहीं प्रिवियस लाब में हमने assembly language की और उसके task की है इस लाब में हम C programming करेंगे और उसके लिए characters obviously sorry variable data type जो है character int long float इस पे हमने एक video upload की है जिसमें हमने सारी ये ports with explanation and with implementation explain की है हम इस लाब में इसके जो assigned task हैं यनि हम किसी भी port की कोई bit select करें उस पे हम input लें और कोई भी port ले लें लाइक भी तो हम उसको output शोकर आदें इस तरह मैंने port B ले ली ठीक है उस पे हम मैंने input ले ले लिया वह भी और जो मैंने sequence शोकरना है यनि FF और 55 का AA और 55 का sorry तो वह मैं port B पे शोकरना code simple है पहले direction दे दी उसके बाद जब भी port B का bit 1 है वह हाई होगा तो port D जो है वह यह sequence देगी और otherwise यह sequence देगी implementation जब low है ठीक है तो हमारे पास 10101010 की sequence दी और जब वह high है हमारे पास 01010101 की implementation दी और चुक्क हमें hexa decimal में instructions दी हमने binary में की that means the same now हम systems की hardware implementation दीखाते हैं so हमारा task 2 है hex keypad का interfacing है with seven segment okay तो हम एक calculator बनाएंगे ठीक है और उसका उसकी logic वह उसकी logic हमें समझ आ सकती है उसका table देखने से ठीक है और lab manual में हमने उसका table explain किया है what is thumbs up प्रूल जसका आसे प्रूल